नमस्ते, Kratika Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम चिट्टे वाले rajma बनाएंगे। यह rajma chawal के साथ खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। आइए शुरू करते हैं बनाना। एक बड़ी कटोरी हमने rajma फुला लिया है। ये पानी में हमने इसे पाँच से छः घंटे फुला लिया था। आप चाहें तो ओवरनाइट भी इसे फुला सकते हैं। अच्छी तरीके से ये फूल चुका है, देख सकते हैं आप कितने अच्छे से ये फूल चुका है। और हमने खड़े मसाले लिए हैं। खड़े मसाले में एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, चार लौंग ली हैं, तीन से चार लौंग हैं, तेज़पत्ता है दो और एक दालचीनी का टुकड़ा है और तीन से चार ही काली मिर्च हैं। Rajma में हम खड़े गरम मसाले का यूज़ ही करेंगे, इसमें हम पिसा हुआ गरम मसाला नहीं डालेंगे। बहुत अच्छी खुशबू आती है खड़े मसाले की। अब एक कुकर में हमने खड़े मसाले डाल दिए हैं, इसके साथ ही हम rajma डाल देंगे। एक तिहाई चम्मच हम हल्दी पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच नमक डालेंगे। नमक थोड़ा ध्यान से डालें, नमक हमें बाद में भी यूज़ करना है ग्रेवी में, इसलिए इसमें नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा पहले डालें। और एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डाल देंगे ताकि rajma हमारा जल्दी से अच्छी तरीके से बॉईल हो जाए। आप चाहें तो बिना बेकिंग सोडा के भी इसे बॉईल कर सकते हैं। अब इसमें हम दो ग्लास पानी डाल देंगे और कुकर में हम ढक्कन लगाकर पाँच से छः सीटी लगा लेंगे मीडियम फ्लेम पर। कुकर में हम ढक्कन लगाकर पाँच से छः सीटी लगा लेंगे मीडियम फ्लेम पर। अब हम ग्रेवी की तैयारी करते हैं। ग्रेवी के लिए हमने दो हरी मिर्च, चार पांच लहसुन की कलियां और एक टुकड़ा अदरक का, इसका हमने पेस्ट बना लिया है। और चार टमाटर की मीडियम साइज़ के टमाटर की प्यूरी बना ली है और चार मीडियम साइज़ के प्याज के हमने पेस्ट बना लिया है। धनिया पाउडर लिया है, लाल मिर्च पाउडर, नमक और हल्दी पाउडर लिया है, जीरा लिया है और हींग ली है।
गैस पर हम कढ़ाई गरम करेंगे, उसमें मस्टर्ड ऑयल डालेंगे, एक चमचा मस्टर्ड ऑयल डाल देंगे। हमने इसमें तेल में जीरा डाल दिया है और ए वन पिंच हींग डाल दी है। इसे अच्छी तरीके से हम इसमें भुनने देंगे। जब हींग और जीरा हमारा भुन जाएगा, तब इसमें हम अदरक, लहसुन और मिर्च का पेस्ट डाल देंगे। इसे हम भून लेंगे। अब इसके अंदर हम प्याज का पेस्ट डाल देंगे और इसे अच्छे तरीके से पेस्ट को हम भून लेंगे। अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। हमने प्याज को भून लिया है। अब इसमें हम टमाटर की प्यूरी डाल देंगे। जितना हमें प्याज लेना है, उतना ही हमें इसमें टमाटर का यूज़ करना है। अच्छे से इन्हें भून लेंगे। मसाले के ऊपर तेल आ जाएगा, तब तक भूनना है। और इधर हमारा कुकर सीटी निकल चुकी है, अच्छे से बॉईल हो गया है rajma. काफ़ी अच्छी तरीके से rajma हमारा बॉईल हो चुका है। आप देख सकते हैं हाथों से अच्छे से मैश हो रहा है ये। इसे थोड़ा सा हम चमचे से मैश कर लेंगे और इधर हमारी पेस्ट भी भून चुका है। अब इसके अंदर हम एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। जब प्याज और टमाटर भून जाए उसके बाद ही आप इसमें मसाले ऐड करें। एक चम्मच हम नमक डालेंगे। नमक आप ध्यान से ही डालें क्योंकि हमने नमक पहले भी डाला था, इसलिए टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। और आधी चम्मच हमने लाल मिर्च पाउडर डाला है। अब इसके अंदर हम आधी कटोरी पानी डाल देंगे ताकि मसाले अच्छे से पक जाएं हमारे। और दो मिनट अच्छे से हम इन्हें मसालों को पका लेते हैं।
अब इसके अंदर हम rajma डाल देंगे। मसाले जब तेल छोड़ दें तो उसके बाद ही इसमें rajma को ऐड कर देंगे। अब अच्छे से हम rajma को इसमें मिला देते हैं मसाले में और तीन से चार मिनट पका लेंगे गैस पर। आप चाहें तो इसमें एक गिलास पानी और ऐड कर सकते हैं। अब धनिया पाउडर डाल देंगे। धनिया पाउडर को हमें लास्ट में ही इसमें डालना है। अच्छी खुशबू आती है धनिया पाउडर की। और इसमें मैं एक गिलास पानी ऐड कर दूंगी। Rajma हमारा अच्छे से बॉईल होने लगा है। पाँच मिनट पकाकर हम गैस बंद कर देंगे। लीजिए, हमारा rajma बनके तैयार है। इसे आप चावल के साथ, रोटी के साथ, किसी के साथ भी सर्व कीजिए। बहुत tasty लगता है खाने में। आप देख सकते हैं कितना अच्छा rajma बनाया है। ग्रेवी भी इसकी कितनी अच्छी आई है इसमें। बहुत अच्छी खुशबू आती है खड़े मसाले डालने से। ज़रूर आप ट्राई कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप इसे चावल के साथ सर्व कीजिए। बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है rajma. आप ज़रूर ट्राई कीजिए इस तरीके से।